लीजिए, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, पूछा जा रहा है कि इंडिया स्टोन मार्ट 2024, क्या पूछा जा रहा है? इंडिया स्टोन मार्ट 2024 जयपुर में कब आयोजित किया जाएगा? Very very important question. India stone mart 2024 Jaipur में कब आयोजित किया जाएगा? ऐसे क्वेश्चन आप आरएसएसबी बोर्ड के जो पेपर हैं उनके अंदर उठाकर देखेंगे तो आपको ये क्वेश्चन मिलेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बताइए क्या है बात? बात है आपके सामने इंडिया स्टोन मार्ट। देखिए इंडिया स्टोन मार्ट 2024, सबसे पहली बात तो यह है कि ये कौन सा संस्करण है, ऐसा भी क्वेश्चन आता है। इंडिया स्टोन मार्ट का कौन सा संस्करण है, तो याद रखिएगा इस बार जो आयोजित होगा वो होगा आपके बारहवां संस्करण। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पहली बात तो ये हो गई, कौन सा संस्करण आयोजित होगा, बारहवां। कहां आयोजित होगा, तो याद रखिएगा सीतापुरा जयपुर। कहां पर आयोजित होगा? सीतापुरा जयपुर। और ये कब आयोजित होगा, तो याद रखिएगा एक से लेकर चार फरवरी 2024। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इंडिया स्टोन मार्ट 2024 का आयोजन कहां पर होगा? सीतापुरा जयपुर में। कौन सा संस्करण होगा ये? बारहवां संस्करण। और कब से लेकर कब तक होगा? याद रखिएगा एक से लेकर चार फरवरी 2024। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर? चलिए दूसरा क्वेश्चन लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरा है ऑपरेशन समानता किस जिले का नवाचार है? बताइए, ऑपरेशन समानता, बताइए। ऑपरेशन समानता, देखिए इसका उद्देश्य क्या है? सबसे पहले तो इसका उद्देश्य यही है कि भेदभाव या अस्पृश्यता जैसी बातें जिस समाज में होती है इसको दूर करना है, इसका उद्देश्य तो ये है। और वैसे भी आप भारतीय संविधान में भी देखेंगे तो आर्टिकल 14 से लेकर 18 समानता का अधिकार देता है हमें, बस उसी पर आधारित एक ऑपरेशन है, ऑपरेशन समानता किस जिले का नवाचार है? याद रखिएगा option number D is correct answer, Bundi. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बूंदी का, ठीक है, याद रखिएगा। ऑपरेशन समानता किस जिले का नवाचार है? याद रखिएगा बूंदी। लीजिए अगला क्वेश्चन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्या कह रहा है? पूछा जा रहा है आपको कि environment list of the year 2023 से सम्मानित व्यक्तित्व कौन है?
Environment list of the year 2023 से सम्मानित व्यक्तित्व कौन है? Doctor Vinita Parihar, doctor Vitin Soni, doctor Mathuralal Sharma या डॉक्टर चंद्रमणि सिंह। बताइए कौन सा है? तो आपको याद रखना है कि environment list of the year 2023 से जो सम्मानित है वो है आपके सामने डॉक्टर वितिन सोनी, जो आपके मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय है ना, वहां पर कार्यरत। याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा यहां पर B is correct answer. Clear? लीजिए अगला क्वेश्चन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बताइए, पूछा जा रहा है कि भारतीय वायुसेना का गैलेंट्री अवार्ड यानी कि जो वीरता पुरस्कार है प्राप्त प्रथम महिला अफसर कौन है? दीपिका मिश्रा, राखी गौतम, आपके निशा कुल्हारी या फिर मनीषा सिंह। बताइए, प्रथम महिला अफसर बनी है ये अवार्ड जीतने वाली कौन है वो, और उनका संबंध हमारे राजस्थान के किस जिले से है? ये भी तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा ना। भारतीय वायुसेना का गैलेंट्री अवार्ड यानी कि वीरता जो पुरस्कार है वो प्राप्त करने वाली प्रथम महिला अफसर कौन है? याद रखिएगा वो है आपके Deepika Mishra. Very very important, याद रखिएगा। और ये जो दीपिका मिश्रा है इसका संबंध हमारे राजस्थान के किस जिले से है? याद रखिएगा कोटा से। ठीक है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपके सामने A is a correct answer. Very very important. हाँ बिल्कुल, शाबाश, ऑप्शन नंबर ए। लीजिए अगला एक और शानदार क्वेश्चन, माइन एडवांटेक 4 का आयोजन कहां किया जा रहा है? जयपुर, जोधपुर, अलवर या फिर नीम का थाना। यानी कि ये तो आयोजन किया जा रहा है, इंपॉर्टेंट। देखिए माइन एडवांटेक 4 इसका जो आयोजन है वो कहां किया जा रहा है? जयपुर है, जोधपुर है, अलवर है या फिर नीम का थाना है? बताइए। अच्छा, ये कब किया जा रहा है? तो अभी ये 9 से लेकर 11 जनवरी किया गया था 2024। ठीक है, कल तक ये चल ही रहा था। कहां पर चल रहा था? तो याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जोधपुर। ये इंपॉर्टेंट बात है, याद रखिएगा। कहां पर आयोजित किया जा रहा था? जोधपुर के अंदर। ठीक है, हाँ, तो यहां पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा B is correct answer. Clear? चलिए चलिए, तो ये हो गया आज का हमारा सेशन।